भारत का संविधान भारत का सर्वोच्च कानून है, जो 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुआ था। भारत के मूल संविधान में 22 भाग, 8 अनुसूचियां और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे। आज के इस वीडियो में हम लोग भारत के संविधान के भाग और उसके अनुच्छेदों में जो व्यवस्थाएं उल्लिखित की गई हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। आशा है ये वीडियो राजनीतिक विज्ञान के विद्यार्थियों और प्रत्येक जिम्मेदार नागरिकों के लिए उपयोगी होगा। मैं हूं Dr Navin Kumar Sinha. आइए वीडियो को शुरू करते हैं। भारतीय संविधान का भाग एक संघ और उसका राज्य क्षेत्र से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद एक से चार में व्यवस्था की गई वो इस प्रकार से हैं। संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, भारत अर्थात इंडिया। दूसरा है राज्य और उनके राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट हैं। नंबर तीन, भारत के राज्य क्षेत्र में राज्यों के राज्य क्षेत्र, पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट संघ राज्य क्षेत्र और ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र जो अर्जित किए जाएं समाविष्ट होंगे। इसके अतिरिक्त इसमें नए राज्य का प्रवेश या स्थापना, नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन, पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा अनुपूरक, आनुषांगिक और पारिणामिक विषयों का उपबंध करने के लिए अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन के अधीन बनाई गई विधियां सम्मिलित हैं। भारतीय संविधान का भाग दो नागरिकता से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में व्यवस्था की गई है। संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता, पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले, पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले, भारत के बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार, विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों का नागरिक न होना, नागरिकता के अधिकारों का बना रहना तथा संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनियम किया जाना सम्मिलित है। भारतीय संविधान का भाग तीन मूल अधिकारों से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 12 से 35 तक में जो व्यवस्था की गई है उसमें मूल अधिकारों में समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, कुछ विधियों की व्यावृत्ति तथा संवैधानिक उपचारों का अधिकार सम्मिलित है। संविधान का भाग चार राज्य की नीति के निर्देशक तत्वों से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक राज्य की नीति के निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है, जिसमें परिभाषा, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, ग्राम पंचायतों का गठन, काम, शिक्षा और लोक सहायता पाना, काम की न्यायसंगत और मानवोचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता, कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी, उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों का भाग लेना, नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता, शैशव पूर्ण देखभाल और छह वर्ष से नीचे की आयु के बालकों को शिक्षा के लिए व्यवस्था, अनुसूचित जातियों तथा जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों के शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि करना, पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य का सुधार करने का राज्य का कर्तव्य, कृषि और पशुपालन का संगठन, पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन तथा वन जीवों की रक्षा, राष्ट्रीय महत्व के संस्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण, कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण तथा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि सम्मिलित है। संविधान के भाग चार का में मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। इसमें अनुच्छेद इक्यावन का में मूल कर्तव्यों का उल्लेख करते हुए उल्लिखित किया गया है कि संविधान का पालन, स्वतंत्रता के आदर्शों को संजोए रखना, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा, देश की रक्षा, सभी लोगों में समरसता, संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा आदि सम्मिलित है। संविधान का भाग पांच संघ से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक संघ से संबंधित व्यवस्थाओं का उल्लेख किया गया है। इसमें अध्याय एक जो अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक है, उसमें कार्यपालिका अर्थात राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, भारत का महान्यायवादी, सरकारी कार्य का संचालन की व्यवस्था की गई है। भाग पांच के अध्याय दो में संसद से संबंधित व्यवस्था की गई है। इसमें अनुच्छेद उन्यासी से एक सौ बाईस तक में साधारण संसद के अधिकारी, कार्य संचालन, सदस्यों की निहरताएं, संसद और उसके सदस्यों की शक्तियां, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियां, विधायी प्रक्रिया, वित्तीय विषयों के संबंध में प्रक्रिया और साधारणतया प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। अध्याय तीन जिसमें अनुच्छेद 123 है, उसमें राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों का उल्लेख किया गया है। भाग पांच का अध्याय चार संघ की न्यायपालिका से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 124 से एक में उच्चतम न्यायपालिका की स्थापना, गठन, न्यायाधीशों के वेतन, उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति, उच्चतम न्यायालय के अधिकारी और सेवक तथा व्यय आदि सम्मिलित है। भाग पांच का अध्याय पांच जिसमें भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक की व्यवस्था की गई है, इसमें अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन में नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियां, संघ के और राज्यों के लेखाओं का प्रारूप, संपरीक्षा प्रतिवेदन का उल्लेख किया गया है। भाग छह राज्य से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस में राज्य की व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। इसमें भाग छह के अध्याय एक में साधारण कुछ परिभाषाओं का उल्लेख है अनुच्छेद एक सौ बावन में, और अध्याय दो में अनुच्छेद एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ में कार्यपालिका की व्यवस्था की गई है, जिसमें राज्यों के राज्यपाल, राज्य की कार्यपालिका शक्ति, राज्यपाल की नियुक्ति, राज्यपाल की पदावधि, राज्यपाल नियुक्त होने के लिए अर्हताएं, राज्यपाल के पद के लिए शर्तें, राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान, कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन, क्षमा आदि की कुछ और मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति, मंत्रिपरिषद, राज्य का महाधिवक्ता और सरकारी कार्य के संचालन की व्यवस्था की गई है।
भाग छह के अध्याय तीन में अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से 212 में राज्य के विधानमंडल के अधिकारी, कार्य संचालन, सदस्यों की निर्भरताएं, राज्यों के विधानमंडलों और उनके सदस्यों की शक्तियां, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियां, विधायी प्रक्रिया, वित्तीय विषयों के संबंध में प्रक्रिया तथा साधारणतया प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। भाग छह के अध्याय चार में अनुच्छेद 213 में राज्यपाल की विधायी शक्तियों का उल्लेख किया गया है। इसमें विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राज्यपाल की शक्ति का उल्लेख किया गया है। अध्याय पाँच में अनुच्छेद 214 से 232 में राज्यों के उच्च न्यायालय का उल्लेख है, जिसमें राज्यों के लिए उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालयों का अभिलेख न्यायालय होना, उच्च न्यायालयों का गठन, उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश की नियुक्ति और उनके पद की शर्तें, न्यायाधीशों के वेतन आदि का उल्लेख किया गया है। भाग छह का अध्याय छह, जिसमें अनुच्छेद 233 से दो सौ सैंतीस में अधीनस्थ न्यायालय की व्यवस्था की गई है। इसमें जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, कुछ जिला न्यायाधीशों की नियुक्तियों का और उनके द्वारा दिए गए निर्णयों आदि का विधि मान्यकरण, न्यायिक सेवा में जिला न्यायाधीशों से भिन्न व्यक्तियों की भर्ती, अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण, निर्वचन, कुछ वर्ग या वर्गों के मजिस्ट्रेटों पर इस अध्याय के उपबंधों का लागू होना आदि का उल्लेख किया गया है। भाग सात में अनुच्छेद 238 में पहली अनुसूची के भाग खा के राज्य का उल्लेख था, जिसे संविधान के सातवें संशोधन अधिनियम 1956 की धारा 29 द्वारा निरसित कर दिया गया है। भाग आठ में अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से 242 तक में संघ राज्य क्षेत्रों का उल्लेख किया गया है। इसके अंतर्गत संघ राज्य, राज, संघ राज्यों का प्रशासन, कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए स्थानीय विधानमंडलों या मंत्रिपरिषदों का या दोनों का सृजन, दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध, संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में उपबंध, विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की प्रशासक की शक्ति, कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनियम बनाने की राष्ट्रपति की शक्ति, संघ राज्य क्षेत्रों के लिए उच्च न्यायालय आदि की व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। भाग नौ पंचायतों से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 243 से 243 णा तक की व्यवस्था में ग्राम सभा, पंचायतों का गठन, पंचायतों की संरचना, स्थानों का आरक्षण, पंचायतों की अवधि, सदस्यता के लिए निर्भरताएं, पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व, पंचायतों द्वारा कर अधिरोपित करने की शक्तियां और उनकी विधियां, वित्तीय स्थिति के पुनर्विलोकन के लिए वित्त आयोग का गठन, पंचायतों के लेखाओं की संपरीक्षा, पंचायतों के लिए निर्वाचन, संघ राज्य क्षेत्रों को लागू होना, इस भाग का कतिपय क्षेत्रों को लागू न होना, विद्यमान विधियों और पंचायतों का बना रहना, निर्वाचन संबंध मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप का वर्जन आदि सम्मिलित है।
संविधान का भाग नौ का नगर पालिकाओं से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 243 ता से 243 या छा में नगर पालिकाओं का गठन, नगर पालिकाओं की संरचना, वार्ड समितियों आदि का गठन और संरचना, स्थानों का आरक्षण, नगर पालिकाओं की अवधि, सदस्यता के लिए निर्भरताएं, नगर पालिकाओं की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व, नगर पालिकाओं द्वारा कर अधिरोपित करने की शक्ति और उनकी निधियां, वित्त आयोग, नगर पालिकाओं के लेखाओं की संपरीक्षा, नगर पालिकाओं के लिए निर्वाचन, संघ राज्य क्षेत्रों को लागू होना, जिला योजना के लिए समिति, महानगर योजना के लिए समिति, निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायाधीशों के हस्तक्षेप के वर्जन आदि का उल्लेख किया गया है। संविधान का भाग 10 अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 244 से 244 का में अनुसूचित क्षेत्रों और जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन, असम के कुछ जनजाति क्षेत्रों को समाविष्ट करने वाला एक सुशासी राज्य बनाना और उसके लिए स्थानीय विधानमंडल या मंत्रिपरिषद का या दोनों का सृजन करने से संबंधित व्यवस्थाओं का उल्लेख किया गया है। संविधान के भाग 11 के अनुच्छेद 245 से दो तक में संघ और राज्यों के बीच संबंध का उल्लेख किया गया है। इसमें अध्याय एक में अनुच्छेद 245 से 255 तक विधायी शक्तियों के वितरण की व्यवस्था का उल्लेख किया है। इसमें संसद द्वारा और राज्यों के विधानमंडलों द्वारा बनाई गई विधियों का विस्तार, संसद द्वारा और राज्यों के विधानमंडलों द्वारा बनाई गई विधियों की विषय वस्तु, कुछ अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना का उपबंध करने की संसद की शक्ति, अवशिष्ट विधायी शक्तियों आदि का उल्लेख किया गया है। अध्याय दो में अनुच्छेद 256 से दो में प्रशासनिक संबंध का उल्लेख है। इसमें राज्यों की और संघ की बाध्यता, कुछ दशाओं में राज्यों पर संघ का नियंत्रण, संघ को कृत्य सौंपने की राज्यों की शक्ति, सार्वजनिक कार्य, अभिलेख और न्यायिक कार्रवाइयों का उल्लेख किया गया है। जल संबंधी विवाद को लेकर अंतर्राज्यिक नदियों या नदी के जल संबंधी विवादों का न्यायिक निर्णय की व्यवस्था की गई है और राज्यों के बीच समन्वय अंतर्राज्य परिषद के संबंध में उपबंध का उल्लेख किया गया है। संविधान के भाग 12 में अनुच्छेद दो से 300 का में वित्त संपत्ति, संविदाएँ और वाद का उल्लेख किया गया है। इसमें अध्याय एक वित्त से संबंधित है। इसमें निर्वचन, विधि के प्राधिकार के बिना करों का अधिरोपण न किया जाना, भारत और राज्यों की संचित निधियाँ और लोक लेखे, आकस्मिकता निधि का उल्लेख किया गया है। इसी के साथ साथ संघ और राज्यों के बीच राजस्वों का वितरण और प्रकीर्ण वित्तीय उपबंधों का भी उल्लेख किया गया है। अध्याय दो में उधार लेना, अनुच्छेद दो सौ बानवे से दो सौ तिरानवे में भारत सरकार द्वारा उधार लेना, राज्यों द्वारा उधार लेना आदि का उल्लेख है। अध्याय तीन संपत्ति, संविदाएँ, अधिकार, दायित्व, बाध्यताएँ और वाद से संबंधित है। अनुच्छेद दो सौ चौरानवे से 300 में कुछ दशाओं में संपत्ति, आस्तियों, अधिकारों, दायित्वों और बाध्यताओं का उत्तराधिकार आदि की व्यवस्था की गई है।
अध्याय चार संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 300 का में व्यवस्था की गई है कि विधि के प्राधिकार के बिना व्यक्तियों को संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा। भाग तेरह अनुच्छेद 301 से 307 में भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम की व्यवस्था की गई है। इसके अंतर्गत व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता, राज्यों के बीच व्यापार, वाणिज्य और समागम पर निर्बंधन की व्यवस्था की गई है। भाग चौदह में अनुच्छेद 308 से 323 तक में संघ और राज्यों के अधीन सेवाओं का उल्लेख किया गया है। इसमें अध्याय एक अनुच्छेद 308 से 314 सेवाओं से संबंधित है। इसके अंतर्गत संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की भर्ती और सेवा की शर्तों का उल्लेख किया गया है। भाग चौदह का अध्याय दो लोक सेवा आयोग से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 315 से 323 में सदस्यों की नियुक्ति और पदावधि, लोक सेवा आयोग के कृत्य आदि का उल्लेख करते हुए व्यवस्था की गई है। संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग, सदस्यों की नियुक्ति और पदावधि, लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को हटाया जाना और निलंबित किया जाना, लोक सेवा आयोग के कृत्य, लोक सेवा आयोग के व्यय और लोक सेवा आयोग के प्रतिवेदन आदि का उल्लेख किया गया है। भाग चौदह का अनुच्छेद 323 का से 323 खा में अधिकरण की व्यवस्था की गई है। इसके अंतर्गत प्रशासनिक अधिकरण, अन्य विषयों के लिए अधिकरण का उल्लेख किया गया है। संविधान का भाग पंद्रह अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस का में निर्वाचन की व्यवस्था की गई है। इसके अंतर्गत निर्वाचनों के अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना, धर्म, मूल, वंश, जाति या लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति का निर्वाचक नामावली में सम्मिलित किए जाने के लिए अपात्र न होना और उसके द्वारा किसी विशेष निर्वाचक नामावली में सम्मिलित किए जाने का दावा न किया जाना, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के लिए निर्वाचनों का व्यस्त मताधिकार के आधार पर होना तथा निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप के वर्जन आदि का उल्लेख किया गया है। भाग 16 में अनुच्छेद 330 से 342 में कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध का उल्लेख किया गया है। लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व, राज्यों की विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण, राज्यों की विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व, अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग, पिछड़े वर्गों की दशाओं के अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति, अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियों आदि का उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान के भाग सत्रह के अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन में राजभाषा का उल्लेख किया गया है। इसमें अध्याय एक संघ की भाषा से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 315 से 323 में संघ की राजभाषा, राजभाषा के संबंध में आयोग और संसद की समिति का उल्लेख किया गया है। अध्याय दो अनुच्छेद 345 से तीन सौ सैंतालीस में प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख किया गया है, जिसमें राज्य की राजभाषा या राजभाषाएं एक राज्य और दूसरे राज्य के बीच या किसी राज्य और संघ के बीच पत्रादि की राजभाषा आदि का उल्लेख किया गया है। अध्याय तीन में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों आदि की भाषा का उल्लेख अनुच्छेद 348 से तीन सौ उनचास में किया गया है। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों में और अधिनियमों, विधेयकों आदि के प्रयोग की भाषा आदि का उल्लेख इसमें है। संविधान का भाग 17 का अध्याय 4 विशेष निर्देश से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 350 से तीन सौ इक्यावन में व्यथा के निवारण के लिए अभ्यावेदन में प्रयोग की जाने वाली भाषा, हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश की व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। संविधान का भाग 18 आपात उपबंध से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 में आपात की घोषणा, आपात की उस घोषणा का प्रभाव, बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्य की संरक्षा करने का संघ का कर्तव्य, राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में उपबंध, वित्तीय आपात के बारे में उपबंध आदि का उल्लेख किया गया है। संविधान का भाग 19 प्रकीर्ण मिसलेनियस से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 361 से तीन सौ सड़सठ में राष्ट्रपति और राज्यपालों और राज प्रमुखों का संरक्षण, महापत्तनों और विमान क्षेत्रों के बारे में विशेष उपबंध किए गए हैं। भाग 20 संविधान का संशोधन से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 368 में संविधान का संशोधन करने की संसद की शक्ति और उसके लिए प्रक्रिया का निर्धारण किया गया है। संविधान का भाग 21 अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे में राज्य सूची के कुछ विषयों के संबंध में विधि बनाने की संसद की इस प्रकार की अस्थायी शक्ति, मानो वे समवर्ती सूची के विषय हों, जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में अस्थायी उपबंध, महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा आदि राज्यों के विषय में विशेष उपबंधों का और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों तथा भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के बारे में उपबंध और लोक सेवा आयोग के बारे में उपबंध आदि का उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान का भाग 22 अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पचानवे तक में इस संविधान का संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी भाषा में प्राधिकृत पाठ और निरसन से संबंधित है। तो अभी हम लोगों ने चर्चा की भारत के मूल संविधान के भाग 22 और तीन सौ पचानवे अनुच्छेदों में दी गई व्यवस्थाओं के बारे में। आइए अब एक नजर डालते हैं अनुसूचियों पर। भारतीय संविधान की पहली अनुसूची राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों से संबंधित है। दूसरी अनुसूची के भाग का में राष्ट्रपति और राज्यों के राज्यपाल के बारे में उपबंध किए गए हैं। भाग खा ये संविधान के सातवें संशोधन अधिनियम 1956 की धारा 29 के द्वारा इसको लोप कर हो गया है। भाग गा लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के तथा विधान परिषद के सभापति और उपसभापति के बारे में उपबंध किया गया है।
दूसरी अनुसूची के भाग घ में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के बारे में उपबंध किया गया है। भाग ड में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के बारे में उपबंध किया गया है। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप से संबंधित है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों का आवंटन का उल्लेख किया गया है। पांचवी अनुसूची के भाग का में साधारण से परिभाषाओं संबंधित है। भाग खा अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों का प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित है। भाग गा अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित है। भाग गा इस अनुसूची का संशोधन कर दिया गया है। छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध किया गया है। सातवीं अनुसूची में तीन सूची हैं। सूची एक में संघ सूची, सूची दो राज्य सूची और सूची तीन समवर्ती सूची से संबंधित है। आठवीं अनुसूची भाषाओं और नवीं अनुसूची विभिन्न अधिनियमों से संबंधित है। दसवीं अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर निहरता के बारे में उपबंध किया गया है। ग्यारहवीं अनुसूची पंचायतों को आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय की स्कीमों हेतु उनतीस विषयों से संबंधित है और बारहवीं अनुसूची में नगरपालिकाओं आदि की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व से संबंधित 18 विषयों का उल्लेख किया गया है। इसके अतिरिक्त भारतीय संविधान की अपनी एक प्रस्तावना भी है। मूल संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा कुछ संशोधन किया गया है। संशोधित उद्देशिका इस प्रकार से है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने चर्चा की भारत के मूल संविधान के भाग 22 और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और साथ साथ उसकी अनुसूचियों के बारे में। आशा है कि ये वीडियो राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों और साथ साथ संपूर्ण जिम्मेदार नागरिकों के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करने की अनुमति दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपने समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।